नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ कंसर्न video में। इस video में हम बात करने वाले हैं uric acid ko control kaise kare, घर पे uric acid के ऊपर काबू कैसे पाए, क्योंकि बहुत सारे लोग इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं। Uric acid एक बहुत सीरियस प्रॉब्लम है जो कि ड्यू टू डाइट होता है। हमारे खाने की जो नॉर्मल जो डाइट होना चाहिए, हेल्दी डाइट होना चाहिए, अगर वो डाइट हम ठीक से नहीं लेते हैं तो बॉडी में uric acid क्रिस्टल ज़्यादा तैयार होता है। अब देखो, लोगों को ये होता है कि लोगों को पूछना रहता है कि आपको क्या बीमारी है, लोग बोलते हैं uric acid हो गया। देखो, uric acid एक बॉडी की इंपॉर्टेंट पार्ट है। Uric acid हमारे मेटाबॉलिज्म का ही एक इंटरमीडिएट है जो कि नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म का एक इंटरमीडिएट है। मगर उस हिसाब से uric acid ज़्यादा अगर शरीर में हो जाए, क्योंकि बॉडी में जो नाइट्री जो नाइट्रोजन साइकिल नॉर्मली प्रेजेंट होता है और जो नाइट्रोजन के मेटाबॉलिज्म होता है, उस हिसाब से अल्टीमेटली जो एंड प्रोडक्ट होता है उसका वो एंड प्रोडक्ट जो है अमोनिया प्रोड्यूस होगा। तो अल्टीमेटली जिसको हमको यूरिया में कन्वर्ट करना होता है, यूरिया जब तैयार होता है, यूरिया के ज़रिए ये सारे नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म के एंड प्रोडक्ट्स जो है शरीर से बाहर निकलता है via urine, as urine after the production of urea, ये बात होता है। मगर uric acid भी इसी एक ओवरऑल प्रोसेस की पार्ट है, मैं यहाँ पे उसके बारे में डिस्कस नहीं करूँगा। मगर uric acid अगर बॉडी में ज़्यादा मात्रा में तैयार होता है, और uric acid क्या हो गया, अगर बॉडी में ज़्यादा हो जाएगा तो बॉडी के कुछ कुछ जगह पे वो स्टोर होने लगेंगे। पर्टिकुलरली जो बॉडी के जॉइंट्स है, बोन जॉइंट्स है, वहाँ पे स्टोर होने लगेंगे। जैसे कि आपके घुटने में स्टोर होने लगेगा, जैसे कि घुटना एक बहुत ही कॉमन जॉइंट है जहाँ पे uric acid क्रिस्टल स्टोर हो सकता है। बॉडी के निचली से हील एरिया वहाँ पे भी हो सकता है। तो इस जगह पे जहाँ जहाँ पे uric acid क्रिस्टल्स फॉर्म कर जाएगा वहाँ पे सूजन होगा, इन्फ्लामेशन होगा, और इन्फ्लामेशन के कारण जो है आपके बहुत दर्द होगे उस जगह पे, और आप उसको लेके ठीक ठाक से चल फिर नहीं पाओगे, प्रॉब्लम हो जाएगा, रिस्ट्रिक्शन आ जाएगा। इसीलिए ये एक प्रॉब्लम के तौर पे देखा जाता है। तो यहाँ पे अगर आपको ऐसे uric acid की प्रॉब्लम है तो इसको आप तुरंत सॉल्व कर सकते हो तीन चीज़ को फॉलो करके। First thing is your diet, आपकी खाना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आता है पानी, बहुत सारा पानी पीना। तीसरी चीज़ होता है आपकी लाइफस्टाइल। तीन चीज़ों से आप इसको ठीक कर सकते हो। तो बात करते हैं पहले चीज़ जो कि होता है यहाँ पर खाना। जो डाइट आपका होना चाहिए एक बैलेंस डाइट होना चाहिए, हेल्दी डाइट होना चाहिए, जिसमें फ्रूट्स हो, ग्रीन वेजिटेबल्स हो, और जिसमें प्रोटीन रिच कंपोनेंट कम हो। प्रोटीन जैसे चीज़ें जिसमें प्यूरिन रिच बोलते हैं हम, वो कम हो। जैसे कि एनिमल मीट, रेड मीट में बहुत ज़्यादा प्यूरिन होता है, उसके मात्रा ज़्यादा होता है, तो वो कम हो। ये देखें आप, रेड मीट कम खाएं। और सी फूड में भी प्यूरिन ज़्यादा होता है तो वो कम खाना है आपको। अगर आपके शरीर में uric acid का मात्रा ज़्यादा है तो आप रेड मीट बिल्कुल बंद कर दीजिए, सी फूड जो है वो भी कम कर दीजिए या फिर बंद कर दीजिए कुछ दिनों के लिए, कुछ महीनों के लिए। उसके साथ साथ कुछ खाना होता है जो कि प्रोटीन, जैसे कि दाल हो गया, लेंटिल्स बोलते हैं हम, दाल में भी बहुत ज़्यादा प्रोटीन्स होते हैं, तो इसलिए ज़्यादा मात्रा में दाल आपको नहीं खाना चाहिए, जितना नॉर्मल कंजम्पशन उससे कम करना चाहिए। प्रोटीन रिच जो कंपोनेंट है, प्रोटीन के अंदर ही नाइट्रोजन ज़्यादा पाया जाता है और प्यूरिन में भी नाइट, तो नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म बॉडी के यहाँ पे गड़बड़ हो रहा है, तो इस हिसाब से आपको देखना है कि आपको शरीर में अगर ऐसे uric acid ज़्यादा है तो किसी प्रकार का जो प्रोटीन इंटेक है उसमें आपको रोक लगाना है। आप प्रोटीन खा सकते हो, प्लांट बेस्ड जो प्रोटीन है उसको खा सकते हो, जैसे कि ड्राई फ्रूट्स हो गया, सीड्स हो गया, उसमें फिर भी एक डिफरेंस आता है, मगर एनिमल प्रोटीन तो बिल्कुल ना होगा। अब दूसरी पॉइंट है यहाँ पर आ, वो है पानी। आपको एडिक्वेट वाटर कंजम्पशन करना चाहिए, बहुत ज़्यादा ठीक ठाक अमाउंट में पानी पीना चाहिए, इतना पानी पीना चाहिए ताकि वो यूरिक क्रिस्टल फॉर्म नहीं कर पाए बॉडी में, ठीक है। प्रॉपर अमाउंट ऑफ पानी पीने से क्या होता है, प्रॉपर यूरिनेशन होता है, यूरिन प्रोडक्शन में हेल्प होता है और uric acid क्रिस्टल फॉर्म होने में एक वो प्रिवेंट करता है, तो इसलिए पानी बहुत ज़्यादा पीना चाहिए। तीसरी चीज़ है यहाँ पर हेल्दी लाइफस्टाइल। आपकी लाइफस्टाइल को बहुत अच्छा मेंटेन करना है, मतलब यहाँ पे आपको कोई एनजाइटी या फिर स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए। अगर आप में एनजाइटी या स्ट्रेस के सिम्टम्स आ रहा है तो वो चीज़ आपको नहीं करना चाहिए, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। तो स्ट्रेस को कैसे control करना है, आप हर एक की लाइफ में अलग अलग प्रकार के स्ट्रेस है, उसको आप जानते हो किस हिसाब से डील करना है, उस हिसाब से डील करो। दूसरी जो चीज़ है यहाँ पर विथ लाइफस्टाइल वो होता है फूड हैबिट, आपको ठीक ठाक टाइम में खाना चाहिए। और इसके साथ साथ होता है एक्सरसाइज, आपको रेगुलरली एक्सरसाइज करना चाहिए, एटलीस्ट आधे घंटे, अगर पॉसिबल है थर्टी मिनट्स, नहीं है तो भी दस से पंद्रह मिनट तो करना ही चाहिए। विदाउट एक्सरसाइज आप इसको मैनेज नहीं कर पाओगे। और ज़्यादातर केसेस में देखा जाता है कि uric acid जिन लोगों में है उन लोगों में और प्रॉब्लम्स जैसे कि मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स हैं, जैसे कि डायबिटीज़, हाइपरटेंशन के भी मरीज़ हैं, क्योंकि उनका बॉडी वेट भी बहुत ज़्यादा होता है। और uric acid में क्या होता है ना, घुटनों में दर्द बहुत ज़्यादा होने लगता है, तो घुटनों में दर्द बहुत कारण हो सकता है, और uric acid एक, एक रीज़न है। तो वहाँ पे क्या है ना, बॉडी वेट ज़्यादा होने के कारण भी वो जो प्रोसेस है वो बढ़ जाता है, दर्द भी बढ़ जाता है। तो इसीलिए बॉडी वेट अगर ज़्यादा है आपका तो उसको भी रेगुलेट करें, कम करें, फ़ायदा होगा आपको ही। तो ये सारे चीज़ आप घर में कर सकते हो जिससे कि आपकी uric acid कम हो। अपार्ट फ्रॉम that obviously आपका ट्रीटमेंट चलेगा, मेडिसिन तो है ही। जो दवा uric acid में दिया जाता है, ऐसे तीन प्रकार के दवा के बारे में हम बात करेंगे। दो प्रकार के, आई मीन दो प्रकार के दवा। एक तो uric acid बॉडी में तैयारी कम हो, इस हिसाब से एक दवा दिया जाता है, और दूसरे प्रकार का दवा दिया जाता है जिससे कि सूजन जो होता है, जिसके कारण दर्द होता है, पेन होता है, सूजन घटाने की मेडिसिन। दोनों प्रकार की मेडिसिन अवेलेबल है। Uric acid जब आपकी बॉडी में मात्रा बढ़ जाता है तो डॉक्टर इस दवा में से एक या दो कंबाइंड मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं, तो इसके बारे में बात करते हैं। पहले किस्म का जो मेडिसिन है यहाँ पर वो क्या करता है, आपके बॉडी में uric acid ही कम तैयार हो। हमारे शरीर में uric acid तैयार करने के लिए एक एंजाइम काम करता है जिसका नाम होता है xanthine oxidase. Xanthine oxidase enzyme body में uric acid प्रोड्यूस करने का टर्मिनल जो एंजाइम है वो है। अब इस एंजाइम को अगर कोई रोक दे तो बॉडी में uric acid वैसे ही प्रोड्यूस होना बंद हो जाएगा। इसीलिए हमारे पास ऐसा कुछ दवा है जो ज़ैंथीन ऑक्सीडेज का जो फंक्शन है उसको रोक के रखे।
तो वैसे दवा आपको दिया जाता है ताकि बॉडी में uric acid प्रोडक्शन ही कम हो जाए। एलोप्यूरिनॉल या फिर फेबुक्सोस्टैट, दोनों प्रकार की ही ये जो दवा है, मेडिसिन है, इसका काम ही यही होता है कि ज़ैंथीन ऑक्सीडेज की पर्पस को, काम को बंद कर दे ताकि बॉडी में, शरीर में uric acid तैयार होना ही बंद हो जाए। और दूसरे प्रकार का जो मेडिसिन है वो एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स होता है, जो कि आपकी बॉडी में जो सूजन है उसको घटाने के लिए दिया जाता है, क्योंकि उसमें बहुत पेन होता है, दर्द होता है, इसलिए आता है non steroidal anti inflammatory drugs, N S A I D, non steroidal anti inflammatory drug. इसमें बहुत प्रकार, इस प्रकार के आ, के अंदर बहुत सारे ड्रग्स आते हैं, बहुत सारे दवा आते हैं जो आपकी शरीर में जो इन्फ्लेमेशन है, सूजन है, उसको घटाने में मदद करते हैं। अगर सूजन बहुत ज़्यादा हो जाए, ज़रूरत से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा तंग कर रहा है, तो तब ये जो non steroidal anti inflammatory drug है वो शायद काम नहीं करेगा, बहुत ज़्यादा सूजन, तब आपको स्टेरॉयडल ड्रग देना पड़ता है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स देना पड़ता है। तो प्रेडनिसोन बोल के एक ड्रग होता है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, वो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स जब दिया जाएगा उसके हिसाब से सूजन घटता है। स्टेरॉइड का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है कि वो जो बॉडी में सूजन होता है उसको घटाने में बहुत मदद करता है, मगर उसका बहुत साइड इफेक्ट्स है, इसीलिए पहले non steroidal anti inflammatory drug ही दिया जाता है। उसके अलावा भी एक ड्रग है कॉल्चिसिन बोल के, जिसका भी ये रोल होता है कि बॉडी का जो सूजन है, इन्फ्लेमेशन, उसको घटाने में मदद करता है, पर्टिकुलरली जॉइंट में, जो कि घुटनों हो गया एक एग्जाम्पल, वैसे जॉइंट के अंदर जो सूजन होता है उसको घटाने में बहुत मदद करता है। तो इस हिसाब से दोनों प्रकार की मेडिसिन, सूजन घटाने की एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स और ज़ैंथिन ऑक्सीडेज को इनिबिट करना, मतलब शरीर में uric acid कम तैयार हो, ये देखना, दोनों प्रकार के ड्रग एक साथ दिया जाता है ताकि मिलकर ये अच्छे से काम करे और आपके बॉडी में uric acid की प्रोडक्शन को बंद करके रखे और आपको एक नॉर्मल लाइफ जीने में मदद करे। सो ये होता है uric acid regulation with medicine, without medicine, दोनों ही बात हमने यहाँ पे कर चुके हैं। आ, आप दोनों ही देखो, अगर मेडिसिन आपको लेना है तो ऑब्वियसली आप डॉक्टर के साथ कंसल्ट करो किस हिसाब से आपकी uric acid का जो मात्रा है बॉडी में कितना ज़्यादा बढ़ा है, उस हिसाब से आपकी शरीर के कंडीशन के ऊपर बेस करके डॉक्टर आपको मेडिसिन बताएंगे, उस हिसाब से ब्रांड नेम भी डॉक्टर ही बताएंगे, उस हिसाब से आप मेडिसिन लेना। So that's all about uric acid regulation in body, uric acid ko kaise control करना है, इसका घरेलू उपाय। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.